अगली सरकार किसकी बनेगी? इसे लेकर भले ही नेता और देश की जनता को 23 मई तक का इंतजार करना होगा जब चुनाओ के नतीजे आएंगे अगली सरकार किसकी बनेगी? इसे लेकर कयास से लेकर सट्टा यानि शर्प लगाई जा रही है खबरों की मानी तो 60 बाजार 2019 के आम चुनाओ पर करीब 2 लाख करोड रुपए का सट्टा लग चुका है 2014 की लोगसभा चुनाओ के मुकाबले दो गुना है देश में दुबारा बीजेपी की सरकार बनेगी इस पर 1 रुपए 40 पैसे का भाव सट्टा चल रहा है यानि बीजेपी की सरकार पर 60 बाजार 140 रुपए के भाव पर है यानि 40 रुपए उपर मोधी प्रधानमंती दुबारा बनेंगे इसके लिए 60 बाजार 100 रुपए पर 25 रुपए का भाव दे रहा है जबकि अगर राहूल गांधी वाइनाड या अमेठी दोनों सीटों से जीतते हैं तो 60 बाजार दोगनी रुपए के भाव पर चल रहा है मोई गांधी परिवार की अगली पीडी को अगले चुनाओ में चुनाओ प्रचार करते देखा जाएगा या नहीं इस पर भाव है 51 रुपए का इस बार IPL से अधिक 60 भाव लोग सभा चुनाओ के नतीजे पर लग रहा है